नवस्कार हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है लाइव सिटीज देखे आज नो तारीख है और आज नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री पद की शपत लेंगे देखे कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी के साथ 40 और मंत्री शपत लेंगे और अब तो सांसदों को कोल आना भी शुरू हो गया है तो आज हम इसी सियासी मुद्धे पर बात चीत करेंगे और आज सियासी मुद्धे पर बात चीत करने के लिए हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट चरुंपांडे जिए सबसे पहले समद कर देते हैं चाहेंगे कि आप हमारे believers को बताएए किन किन सांसदों पास gp-na inexorati को ऑपनोच गया और ज्टि पीम्हेलों घर से भी गया ये दोनों एक साथी सव अप्रेशन कर रहे तो पहले तो जैपी नड़ा और अमिज चाह विए पहुंचे हैं अब ये पी नड़ा का इसी महिने उनका कार्षकाल खत्म हो रहा तो अब यह तो है अभी पका का सकता हूं कि मंत्री मंदल में सामी लो सकते हैं या किया जा सकते है लेकिन इससे इनकार भी नहीं किया सकता है बाकी अमित्सा राधनात सिंग नितिन गटकरी जो भी पहले से था कि रक्षा ग्री विदेश और बीत ये विवाग जो है वो बीजेपी के पास रहना रहना है तो ये तो रहेगा ही अब रही बात की पहले बिहार से ही मैं सोई करू तो भी हाथ से कौन-कौन मंत्री हो सकते हैं कल ही लाइट शेटीज ने ये बात कहा था कि मित्सा ने जो कल सहहोगी दलों के नेताओं से प्रामर्स किया उत्ते कल हो गया था कि साथ एमपी पर एक मिनिस्टर बनेंगे मोटा-मोटी ये फर्मूला पर अभी बात हुई थी औ उसमें जदिव से ललन सिंग्ग और रामनाथ ठाकुरिन को ला गया है को दोनों अभी प्रधान मंत्री आवास में जा चुके हैं बड़ी खबर आपको अरुन सर बता रहे हैं बता दिया है कि जेपी नडडा का कोल आ चुका है ललन सिंग्ग के पास भी और राम नाथ ठाक सब्सक्राब है संख्या साम तक तो अने का सिलसिला इपाई क्या इे है송 पाज़ी हैब है नित्याद राइग भी क्ला गयं और गिराथ सिंग्को बागा पहले से आपने कुलास कि आ पहुंच चुके आपको अरुन सर ने यहाँ पर छे नाम बताए हैं जिनके पास कॉल आ चुकी है और अब वो पिये मावास पर आज पर जिननों को बुलाया गया है जो मंत्री बनाए जाने वाद है अभी उसमें सबसे एक इंट्रेस्टिंग नाम आया हूँ तमिलनाट के पर्देश अध्या की बीजेपी के जो अन्नाम अलाई चुनाव हार गये थे लेकिन मंत्री मंडल में उस सामिल किये जा रहा है एक उनका भी नाया है नेविरिंगे सेट जारखंड है तो वहां सब लोग बैट करके जिसको कहिए कि फोन रिजर सभी लोग रखे हैं कि बस अब कॉल आ गया तो सब उसी तरह से जो नहीं कुछ नहीं दिख रहा है एक मुझे देखा जैसे अभी तक भूपेन ज्यादा को कॉल नहीं आया है लेकिन बहां अरुन मेगवाल को कॉल आ गया राजस्तान से अब मर्दे सिवराज सिंग चौहान जो एक चीफ इनिस्टर है काफी बोट से जीते हैं हो भी कॉल आया हो भी पहुंच चुका है लेकिन अरुन जी एक हैरान करने वाला नाम आपने बताया आपने बताया कि गिर बीजेपी नहीं करें और टिकेट नहीं दे लेकिन टिकेट भी मिल गई है जीत भी गए और इसके बाद वह जैसा मैंने आप से का वीजेपी के फायर ब्राण नेता है वो अपने बर बोले पन खिले जाने जाते हैं और ग्रामीन विकास मंत्रा ले था उनके जिमन मैंने कहा कि देखिए अब तो प्रधान मंत्री का ने बीवेक आदिकार है प्रधान सीड़ बीजेपी को आई है इस वार अकेले बहुमत भले नहीं आया हो सहयोगी दल के भूते वो सरकार बनेगी और वो सरकार गिरेगी भी तो कहीं कोई बात ऐसी हो जाएगी लेकिन खैराज तो अभी सरकार बननी जा रही है बीजेपी की हनक रहेगी ये बात देखे बिहार से दो नेता जो थे न यहां कहिए उसमें गीराज सिंग और दूसरे अस्वनी चौवे जब नरेंद मोदी चीफ फिनिस्टर थे गुजरात के उन दोने यही दो नेता उनके बहुत करीब थे वह एक अलग है कि जिन कारणों से या कहीं कारणों से अस्वनी चौवे इस बाद चुग गए उनको टिकट नहीं मिला तो गिराज सिंग का पहले से बखसरी भभी हार गई तो गिराज सिंग का वो नरेंद मोदी से उनका पुराना संबंध है और एक बीजेपी लीडर के रूप में तो एक तो कहीं न कहीं पर हमला बोलते रहें तो मतलब आप कहे रहें कि यहीं वजा है जिस कारण से गरिराज सिंग को मोदी क्याबनिट में जगहां मिल सकती है लेकिन अब एक और सवाल है अब तो कॉल भी चला गया है लेकिन एक और सवाल है अरुझी जो लोगों को परिशान कर रहे हैं सब यह अच्छा ही विभाग मिलेगा मोदी के हनुमान है और आपको याद होगा कि रामबिलाज जी जभी मिनिश्टी में रहे तो अच्छा विभाग मिलता था और एक शवी पिता वाला विभाग मिलेगा चलागों मंत्राले को लेकर को क्यास लगाना मुझे लगता है कि आप से दिया कि चार विभाग तो रहना है बीजेपी के पास उसमें कभी जब अटल जी प्राइम मिनिशर थे ना जोर्ज फर्णांडिस को रक्षा मंत्री उन्हें बनाया था लेकिन अभी तो अब नहीं मुदी की गवर्मेंट में तो यह चार विभाग मुझे अभी इसे इंकार लेखा नहीं क्यार सकता है लेखा लालन सिंग को संभव और अप्रीक Ciao सब्सक्राइक. नहीं मिलता है लेकिन ती बिहर को राज कुमार सिंग्ग मंथ्री तो भाग अच्छा ही मिलेगा यह यह वह सवाल है कि कहा रहा था कि जेडियू से कोई चार ऐसे लोग हैं जो इस बार मोधी क्याबिनिट में शामिल हो सकते हैं चार चेरे होंगे जिनको जगहा मिल सकती है लेकिन आपने बताया कि सिर्फ दो ही के पास को अलाया है यानि कि रावना ठाकुर और सिर्फ ललन से पास तो लग रहा था बहुत तरह क कि बात थे क्लवी मैंने आप से बिस्तार से बात बता ये लोग मंत्री बनाए जा सकते हैं जब दो ही मंत्री बनने आ हैं ये बात भी आपने बताई है वीवस के लिए कोई कल जो आपने जानकाली दिये है कि कल जो अमीचा के यहां जेपी नड़ा की सब नताओं के साथ में नितीजी भी गया थे ललन सिंग और संजेज भी गया थ जब बात हो गई तो दों मंत्री बनाए जा रहे इसलिए उनला चाहे सवाल है ढुट हम आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि आखर इसके जरिये जातियों को सोभी साधनेकिक अभी आभी तो बिस्तार और होगा विए में ज्यार॥, ज्यायक्वार को साधने भर तो अभी सेごाने को अभर जो अधिन यह साल नबंबर में क мнत्रीमनडल को ङए कपने विस्तार में कहीं जहां जू पुलिकल नजर यह से रités साधने भर की उसमें फिर यह जो बात आप कह रहा है कुछ लोग जोड़ी बीजेपी का केंदरी नेति समझेगा कि इसको किया जाए तो उससे इंकार नहीं किया लेकिन आभी तो फस्ट पेच का रहा है विस्तार भी होगा ही होगा और जातियों को साधने की भी कोशिश होगी उसके जर्ये तो देखे इस रिपोर्ट में हमने आपको तफसील से बताया है कि आखर किन-किन सांसदों के पास कॉल आना शुरू हो गया है और किन-किन के फोन बजने भी शुरू हो गया है इसकी भी जानकारी आपको लाइफ सिटीज में सब से पहले दी है तो फिर ये किन-किन के जारी जांना थो हो गया है, दो हैंपको लाइब कर सकत вызब किन-किन किन-किन से रिदू हो ये, फिए. म आपको जखर एंजन आपको तो किन-किन सांसे पनटा है